मौसम विभाग ने भारी बारिश की कड़ी चेतावनी दो दिन पहले ही दी थी। कल रात तकरीबन आठ बजे मूसलाधार बारिश से शहर के साथ पूरे चंद्रपुर जिले का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया। ताड़ोबा, अंधारी, व्याघ्र प्रकल्प और इरई धरण इलाके में धुआंधार बारिश से इरई डैम ओवरफ्लो होने की कगार पर है। शहर के रहमत नगर और सिस्टर कॉलोनी में धीरे धीरे बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो रही है। इस वर्ष चंद्रपुर जिले में जून और जुलाई में बारिश न के बराबर होने से किसान काफी चिंतित है, लेकिन जुलाई के मध्य में बारिश ने जोर पकड़ लिया। शहर में पिछले सप्ताह हुई बारिश से नगर निगम के नालों ने प्रशासन की पोल खोली है। शहर के विभिन्न हिस्सों में नालों का पानी एक से दो फीट तक जमा हो गया है। अठारह जुलाई से चंद्रपुर जिले में भारी बारिश हो रही है और फिलहाल जिले में हर जगह बारिश हो रही है। इसी तरह चंद्रपुर जिले का सबसे बड़ा इराई बांध खतरे के स्तर पर पहुंच चुका है, इसलिए प्रशासन ने नदी के आसपास रहने वाले गांवों को सतर्क रहने की चेतावनी दी है, क्योंकि बांध के द्वारा 20 जुलाई के दोपहर एक बजे खोले जाएंगे। ऐसी जानकारी मिलने से नदी किनारे बसे लोगों को सतर्क रहने की हिदायत जिला प्रशासन ने दी है। अभी भी घने बादलों के बीच बारिश कम होने का नाम नहीं ले रही है। जिले के लगभग सभी नदी नालों में पानी भरा हुआ है। कई इलाकों में फिलहाल यातायात बंद हो गई है। चंद्रपुर के बाढ़ग्रस्त इलाके से BCN NEWS के लिए सुनील तायड़े की स्पेशल रिपोर्ट।